हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PU Kitchen में। तो आज मैं बनाऊंगी gulab jamun, जो कि बहुत ही जल्द अपने घर में बना के इसको तैयार कर सकते हैं। तो चलते हैं, इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं टॉप्स का इंस्टेंट मिक्स पाउडर ले ली हूँ। इसको मैं एक कटोरे में निकाल लूँगी इस पाउडर को। तो यहाँ पर मैं सारे पाउडर को एक कटोरे में निकाल ली हूँ। तो यहाँ पर मैं आधी कटोरी मिल्क ले ली हूँ। तो अब इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा दूध डालूंगी और हल्के हाथों से इसको मैं मिक्स करूँगी। और हमें इसको मिक्स करके एक डो तैयार करना है। तो इसे को हमें हल्के हाथों से ही मिक्स करके तैयार करना है। तो ये डो बन के तैयार है। तो इसको मैं 10 से 12 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख लूँगी। तो अब मैं चाशनी बनाऊंगी। चाशनी के लिए यहाँ पर मैं 2 कटोरी पानी ले रही हूँ और एक कटोरी, उसी कटोरी से एक कटोरी चीनी ले रही हूँ। तो यहाँ पर मैं फ्लेवर के लिए हरी इलायची डाल रही हूँ और इसको मैं 5 से 10 मिनट अच्छे से पकाऊंगी। और आप देख सकते हैं ये चाशनी बनके तैयार है। तो हमें एक तार की चाशनी नहीं बनाना है, सिर्फ इसमें चिपचिपाहट रहे इसी तरह की चाशनी हमें बना के तैयार करना है। तो चाशनी बन के तैयार है। तो डो अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो इसको मैं थोड़ा और मसल लूँगी हल्के हाथों से। और अब मैं इसकी छोटी-छोटी नींबू की साइज़ की छोटी-छोटी गोलियां बना लूँगी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा डो हाथ में ली हूँ और अच्छे से हाथों से मसल के इसको हमें गोला कर लेना है। और हाँ, इसमें बिल्कुल भी दरारें नहीं होना चाहिए, नहीं तो फ्राई करते वक्त एक gulab jamun फट जाएंगे। तो यहाँ पर मैं सारे gulab jamun को बना ली हूँ। तो यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे तेल को गरम कर ली हूँ और हमें गैस को एकदम लो मीडियम पे रखना है। और इसमें मैं एक एक पीस gulab jamun के डालते जाऊंगी फ्राई होने के लिए। और हमें इसको धीमी आंच पे फ्राई करना, नहीं तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो हमें इसको धीमी आंच पे ही पकाना है। तो हमें इसको डार्क ब्राउन कलर में फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है। हमें इसको थोड़ा और फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं ये फ्राई हो गए हैं। अब इसको मैं निकाल लूँगी।
तो निकाल के मैं इस चाशनी में डालूँगी और इसी तरह से मैं बना के चाशनी में डाल दूँगी। तो आप देख सकते हैं ये हमारा गुलाब जामुन बनके तैयार है और आप भी इस तरह से गुलाब जामुन बना सकते हैं। और हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।